लगता है 2020 का ये वर्ष बॉलीवुड के लिए बहुत ही अपशकुन वर्ष माना जाएगा। इरफान खान, ऋषि कपूर, वाजिद खान, सुशांत सिंह राजपूत, सरोज खान, इन पांचों के देहांत 2020 में हुए थे और हम इनके देहांत से उभर नहीं पाए कि अभी एक और न्यूज़ मिली है, मशहूर कॉमेडियन Jagdeep इस दुनिया में नहीं रहे। Jagdeep, जिसे मैं और आप surma bhopali के नाम से जानते थे, जो कैरेक्टर उन्होंने शोले फिल्म में किया था, आज इस दुनिया में नहीं रहे। उनका असली नाम सैयद इफ्तिखार अहमद जाफरी था। उन्होंने अपने फिल्म के करियर में 400 फिल्म किए थे और दोस्तों उन्होंने अपनी फिल्म का करियर 1951 अफसाना मूवी से शुरू किया था एज अ चाइल्ड आर्टिस्ट। और दोस्तों अपने सक्सेसफुल करियर के चलते और अपने एक्सप्रेशन से भरी हुई कॉमेडी से हमारा मनोरंजन तो हुआ ही, पर साथ साथ उन्होंने बहुत सारे कॉमेडियंस को भी इंस्पायर किया। उनमें से एक थे जॉनी लीवर, जिन्होंने अपनी पहली फिल्म का करियर शुरू किया Jagdeep के साथ और ये फैक्ट उन्होंने मेंशन किया अपने ट्विटर अकाउंट पे। उन्होंने अफसोस जाहिर करते करते ये ज़रूर कहा कि मेरी पहली फिल्म Jagdeep जी के साथ थी, जिनसे ज़रूर उनको बहुत सारी सीख मिली होगी। Jagdeep जी इस दुनिया के लिए भले कॉमेडियन क्यों ना हो, पर वो दिल के बड़े साफ थे और एक्सपेरिमेंट्स में भी बहुत बिलीव करते थे। उन्होंने एक मूवी भी निकाली थी surma bhopali 1988 में, जो सक्सेसफुल नहीं थी बट मध्य प्रदेश में बहुत चली थी। उन्होंने हॉरर फिल्म्स में भी काम किया रामसे ब्रदर्स के साथ। Jagdeep जी के तीन संतान हैं, मुस्कान जाफरी, जावेद जाफरी, नावेद जाफरी। नावेद जाफरी और जावेद जाफरी तो फिल्म्स और बुगी वुगी के लिए फेमस हैं ही, पर मुस्कान जाफरी ने अभी अभी अपना करियर शुरू किया है एज अ डबिंग आर्टिस्ट। पिताजी के अकाल मृत्यु के बाद अपने आर्थिक समस्या को संभालने के लिए छः साल के Jagdeep जब फिल्म्स में आए थे तभी उन्होंने भी नहीं सोचा रहेगा कि किस्मत उनको आज हमारे सामने अमर कर देगी और बॉलीवुड के स्टार्स के साथ साथ हम भी उनकी कमी का महसूस करेंगे। This is SY Entertainment signing off. जय हिंद, जय भारत।